Welcome to my student, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। बच्चों, हम आपको बताएंगे Sample Solution ऑफ बायोटेक्नोलॉजी का, और पेपर में कैसे करना है, अच्छे से कैसे आपको लिखना है, ये चीज़ हम आपको सिखाएंगे। और मैंने सोल्यूशन खुद बना, खुद मतलब लगाया है, तो इसको आप देखिएगा कि सवाल का प्रेजेंटेशन कैसे करते हैं, सोल्यूशन को कैसे कॉपी में लिखना है आपको मेन एग्जामिनेशन में, कोई गलती ना होने पाए, इस बातों का हम ध्यान रखेंगे। ये आपका सैम्पल पेपर है, Sample Solution है, और ये मैंने सेट बी का बनाया था। इस तरह से आपको कॉपी मिलेगी। और ये इस सेट का, सेट बी का मैंने सोल्यूशन बनाया है। इससे पहले मैंने आपको, इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि ये क्वेश्चन है, कैसे क्वेश्चन आएंगे आपके पेपर में, इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फंसेगा हंड्रेड परसेंट, कोई ना कोई क्वेश्चन ज़रूर आएगा। तो इसका मैंने सोल्यूशन बना दिया है। तो आप सोल्यूशन बच्चों आप ध्यान दीजिएगा, सोल्यूशन क्या है। सबसे पहला क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, जो पहला क्वेश्चन इसमें दिया है सेक्शन ए का हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो इसमें सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, एक्स स्क्वायर माइनस एक्स, इसको सॉल्व करना है और इस लीनियर इक्वलिटी को सॉल्व करना है। बी वाला पार्ट है, सी वाला पार्ट है, एक्स है, डी है, ये सारे क्वेश्चन कैसे सॉल्व होंगे, इसका सोल्यूशन दिया है। तो सबसे पहले बच्चों सेक्शन ए से शुरू करेंगे और कॉपी में आप ध्यान रखिएगा। सबसे पहले इसमें जो सबसे पहले आप ध्यान दीजिएगा, सबसे ऊपर आप सेक्शन डालिएगा, कॉपी में मिलते ही यहाँ पर सेक्शन डाल दीजिएगा। हर जो सेक्शन आप शुरू करोगे वहाँ पर आपको सेक्शन डालना होगा। सेक्शन ए हमने शुरू किया है सेक्शन ए से, आप सेक्शन सी से शुरू कर सकते हो, सेक्शन बी से शुरू कर सकते हो। तो सबसे पहले सेक्शन ए लिखेंगे बच्चों, उसके बाद में आंसर नंबर डालेंगे। हर जितना सोल्यूशन करेंगे उसमें आंसर नंबर डालेंगे, आंसर पहले का ए, ओके, आंसर डाल के फिर आप क्वेश्चन को लिखना स्टार्ट करिए। तो इस तरीके से प्रेजेंटेशन आपका रहेगा। इसको ब्लैक पेन से करिएगा, ब्लैक और ब्लू पेन आपको यूज़ करना है, इसके अलावा और कोई पेन नहीं यूज़ करना है, ये ध्यान रखिएगा। आपको नीला, पीला, हरा, नीला ये सब रंग बिरंगा नहीं करना है, पेंसिल का यूज़ नहीं करना है क्योंकि कॉपी स्कैन होती है और कॉपी स्कैन होती है, इस वजह से जो है आपको इस बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। तो सबसे पहले पहला क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे, x square minus x plus two लिखा है, आपके सामने दिख रहा है। इसका कंपेरिजन हम general equation, quadratic equation A x square plus b x plus c से करा देंगे। और ये बच्चों श्रीधराचार्य का फार्मूला होता है, ठीक है, तो ये श्रीधराचार्य का फार्मूला होता है। इस फार्मूले में ए बी सी का मान उठा के पुट कर देंगे। ओके, श्रीधराचार्य के फार्मूले में पुट कर देंगे और कैलकुलेट कर देंगे, माइनस सेवन आएगा, अंडर रूट के अंदर माइनस सेवन आएगा तो आयोटा निकल जाता है। ठीक है, इसके बाद में ये कंप्लीट सोल्यूशन हो जाएगा। और हैंस सोल्यूशन लिखना मत भूलिए, जो आपका सोल्यूशन रिजल्ट निकल कर आया है इसको लिखना मत भूलिए। और पहले पेज में ध्यान दीजिएगा, ये पहला पेज है, पहले पेज में हमने दो, दो, दो क्वेश्चन को लगाया है। तो इस तरह से आपको जो कॉपी मिलेगी, सबसे पहले कॉपी को आप गिन लीजिएगा, पेज को गिन लीजिएगा, कॉपी को नहीं गिनना है, पेज को गिन लीजिएगा और सो डिसाइड कर लीजिएगा तुरंत कि कितने पेज की कॉपी है। ठीक है, मैक्सिमम पेज तीस होता है, अगर आपसे उसमें कम पेज है तो आप इन्विजिलेटर को क्या करोगे, रिटर्न कर दोगे, उससे दूसरी कॉपी इशू कर लोगे। ठीक है, नहीं तो मैथ में आपके पेज कम पड़ जाएंगे, आप लिखोगे और पेज कम पड़ जाएंगे, आपको दोबारा कॉपी नहीं मिलेगी, तो इसलिए आप ध्यान रखिएगा। ओके, तो इसके बाद में बी वाला क्वेश्चन है, इसमें बहुत गलती हुई है बच्चों से, मैंने देखा है। लीनियर इनइक्वालिटी में आपके दो नंबर के क्वेश्चन हैं, तो इस दो नंबर के क्वेश्चन में आपका जैसे गिवन लिखा हुआ है, इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है। तो यक्स को यक्स के साथ भेज दीजिए और कांस्टेंट को कांस्टेंट के साथ भेज दीजिए। ओके, तो थ्री एक्स में से टू एक्स घटेगा, यक्स आएगा, और दो में से दो में एक जुड़ेगा, क्या आ जाएगा, तीन आ जाएगा। तो इस तरीके से एक्स कोचा जा रहा है, इसलिए एक्स निगेटिव में चला जाएगा, और तीन के आगे मुंह फैला हुआ है इसलिए ये प्लस तीन में रहेगा, और इसका नंबर लाइन पे हम क्या करेंगे, ड्रॉ कर देंगे। ये आपका सोल्यूशन कंप्लीट होता है, आपका आंसर आ गया। उसके बाद में सी वाला पार्ट है, ये जीपी में दिया है। तो सबसे पहले क्वेश्चन आपके सामने लिखा जाए तो उसको लिखिएगा कि ये जीपी है। Okay, GP given in GP. तो जीपी का कॉन्सेप्ट क्या होता है, कोई सवाल जीपी में है तो आप जी की जीपी का कॉन्सेप्ट लगाइए, एपी है तो एपी का कॉन्सेप्ट लगाएंगे। जीपी का कॉन्सेप्ट क्या होगा, ए टू बटे A one equal to A three बटे ए टू। दूसरे पद में से पहले पद को भाग करना है, ऐसे तीसरे पद में से पहले पद को भाग करना है। ओके, डिवाइड कर दिया, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, यक्स का यक्स से मल्टीप्लाई होगा, यक्स स्क्वायर आएगा, टू बाई सेवन एक कट जाएगा, यहाँ बचेगा माइनस वन, तो यक्स को हटाएंगे, plus minus under root one आ जाएगा। ये पार्ट कंप्लीट हुआ है। लाइन खींच देंगे, लाइन खींचना मत भूलिएगा, ब्लैक से बढ़िया से लाइन खींच देंगे, जहाँ सोल्यूशन कंप्लीट होगा आंसर लिख देंगे। इसके बाद में पहले का डी है, ये परमुटेशन का क्वेश्चन दिया गया था, six P R six P R minus one. इस परमुटेशन को एक्सपेंड कर देंगे फार्मूले से बच्चों, ये फार्मूला होता है, आपके सामने हम लिख रहे हैं फिर से फार्मूला, हमारे बच्चों को तो याद है, आप भी याद कर लीजिए। N P R equal to एन फैक्टोरियल लिखेंगे और एन में से आर को माइनस कर देंगे और फैक्टोरियल लगा देंगे। तो इस तरीके से बच्चों ये आपका एन पी आर के अकॉर्डिंग इसको खोल दिया गया है। ठीक, अब खोल के यहाँ फैक्टोरियल सिक्स देखा था, फैक्टोरियल सिक्स को फाइव लिख दिया गया। ठीक, और सिक्स प्लस वन सेवन हो गया, सेवन माइनस are इसको एक्सपेंड कर देंगे, इक्वेशन बन के आएगी, मल्टीप्लाई कर देंगे तो इस तरह से एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगा। इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करेंगे, छत्तीस लिखा हुआ है तो नौ चौक छत्तीस होता है, नौ चार तेरह होता है, फैक्टर करेंगे, आर की वैल्यू नौ और चार आएगी। इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को बच्चों आप कैल्सी से भी लगा सकते हो, तो इसको आप कैल्सी से भी लगा सकते हो, डायरेक्ट वैल्यू निकाल सकते हो। तो इस तरीके से बच्चों जैसे मैंने पी का बताया है, इसी तरीके से आप सी का भी सवाल तैयार कर लेना। पी का सवाल या सी के सवाल में से कोई एक आएगा खोलने के लिए, इसलिए ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो पहले का ई, इसमें इक्वेशन ऑफ टेंजेंट निकालना था बच्चों, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट निकालना था जो एंगल दिया गया था। ठीक है, 45 डिग्री बना रहा है, तो 45 डिग्री की सहायता से हम क्या निकाल लेंगे, यम निकाल लेंगे। ठीक, यम निकालेंगे तो यम बराबर tan थीटा होता है, tan पैंतालीस हो जाएगा, tan पैंतालीस की वैल्यू वन आई, यानी यम का मान आ गया। इक्वेशन ऑफ लाइन का ये फार्मूला होता है y minus y one equal to m x minus x one. तो एक्स वन वाई वन की वैल्यू उठाएंगे, यहाँ से उठा के पुट कर देंगे, ये इक्वेशन निकल जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा इक्वेशन ऑफ द लाइन आ गया। अब पहले का एफ है, तो ध्यान रखिएगा ये क्वेश्चन दिया था, ओके, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये एलिप्स का सवाल दिया था। 14 से डिवाइड कर देंगे बोथ साइड और आपका ये एलिप्स का इक्वेशन आया। ठीक, अब बच्चों ये एलिप्स का इक्वेशन आया तो इसमें देखिए ये वैल्यू बड़ी आई है, y square by thirty six आया है, ये बड़ी है, लार्जर है, और ये क्या है, यहाँ फोर जो है ये स्मॉलर है। तो इसका मतलब जो इक्वेशन है ये वाई एक्सिस पे बन जाएगा। कहाँ बन जाएगा, वाई एक्सिस पे बन जाएगा। ठीक, तो इस तरीके से ये हमारा एलिप्स हुआ। और एलिप्स में हम जब हमें पता चला कि हमारी जो वाई एक्सिस है वो बड़ी है तो उसको हम फट से ए मान लेंगे और जो छोटा होगा उसको बी मान लेंगे। ठीक, तो ए स्क्वायर की वैल्यू निकल गई, बी स्क्वायर की वैल्यू निकल गई। अब फार्मूला लगाएंगे बच्चों, फार्मूला क्या है, c square equal to a square minus b square है। तो ए स्क्वायर की वैल्यू थर्टी सिक्स, बी स्क्वायर की वैल्यू फोर, थर्टी सिक्स में से फोर माइनस करेंगे थर्टी टू आएगा, स्क्वायर घटा देंगे प्लस माइनस बत्तीस आ जाएगा और बत्तीस को लिख देंगे सोलह दूना बत्तीस, फोर रूट आ जाएगा। तो आप ध्यान रखिएगा बच्चों, फोकस हमें लिखना है। एक बढ़िया जुगाड़ मैं आपको बता रहा हूँ, ये फार्मूला याद करने का तरीका। अब देखो एलिप्स में क्या होता है, एलिप्स में क्या होता है, x square by a square plus होता है Y square by B square equal to one. ठीक, इलिप्स में तो प्लस होता है इलिप्स में बच्चों, तो फार्मूले में क्या लगेगा, माइनस लगेगा। फार्मूले में क्या लगेगा, C square A square minus B square. Ellipse में क्या होता है, प्लस होता है, तो यहाँ माइनस लगेगा। अब यही अगर हाइपरबोला होता तो हाइपरबोला में सी का जो फार्मूला होता है बच्चों, C square equal to A square plus B square, hyperbola में ये होता है। और हाइपरबोला का इक्वेशन क्या होता है बच्चों, रिमाइंड करिए, हाइपरबोला होता है X square by A square minus Y square by B square equal to one. ये हाइपरबोला होता है। हाइपरबोला में माइनस होता है, इलिप्स में क्या होता है, प्लस होता है। तो हाइपरबोला में माइनस होता है इसलिए सी के फार्मूले में प्लस आएगा, इलिप्स में प्लस होता है इसलिए सी के फार्मूले में माइनस आएगा। ये बच्चे अक्सर गलती कर दिए हैं। तो इसका बच्चों फोकस कहाँ जाएगा, फोकस वाई एक्सिस पे चला जाएगा। ठीक है, फोकस जो चला जाएगा वो कहाँ चला जाएगा, वाई एक्सिस पे चला जाएगा। तो सी का वैल्यू निकल चुका है, तो zero comma plus minus four root two. ठीक, तो इस तरीके से फोकस निकल गया। इसमें लेटस रेक्टम निकालना था, तो लेटस रेक्टम का बच्चों फार्मूला क्या होता है, two B square by A. B square की वैल्यू पुट कर देंगे फोर और ए की वैल्यू सिक्स, लेटस रेक्टम निकल गया। अब सवाल ख़त्म हुआ, पेज ख़त्म हुआ। अब पेज ख़त्म हुआ तो क्या ड्रा करना है, एक लाइन ड्रा करना है स्केल रख के, ब्लैक पेन से ड्रा करिएगा तो देखने में खूबसूरत लगेगा, आपकी कॉपी देखने में बहुत अच्छी लगेगी, टीचर खुश हो जाएगा। कॉपी को हमें सजा देना है, ऐसा लिखना है। ठीक है, तो इसलिए प्रेजेंटेशन बहुत महत्वपूर्ण होता है। सबसे पहले सवाल में गिवन लिखना है। ठीक, अब ये सवाल था, इसको भी बच्चे, कई बच्चे नहीं लगा पाए। Y equal to tan inverse x है, इसका डिफ्रेंसिएशन करना है। तो tan inverse का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, one upon one plus x square होता है। ठीक, तो x के जहाँ पर क्या आ रहा है, x के यहाँ पर क्या आ रहा है, e की पावर x आ रहा है, तो x के यहाँ पर ये पुट हो जाएगा। अब ये फंक्शन ऑफ फंक्शन है, तो d by D x क्या होगा, e की पावर x हो जाएगा। e की पावर x का डिफ्रेंसिएशन कर देंगे तो आपका ये क्या आ जाएगा, टू एक्स आ जाएगा। तो इस तरह से ये सोल्यूशन हो गया। ये भी बहुत सिंपल क्वेश्चन दिया गया था, लिखा था, इसको डिफ्रेंशिएट कर देना था और at x equal to one put करना था। तो इसका डिफ्रेंसिएशन करोगे तो सौ आगे गिरेगा और सौ में से एक घटेगा, सौ आगे गिरेगा और सौ में से एक घटेगा, तो सौ में से एक घटेगा क्या आएगा, निन्यानबे। और एक्स के यहाँ पर क्या पुट कर देंगे, वन पुट कर देंगे, तो वन की पावर निन्यानबे सौ इसका आंसर हो जाएगा। तो बच्चों इस तरीके से आपका ये कंप्लीट हुआ। कौन सा नंबर था ये? आपका यच था। अब यच के बाद में अगला पार्ट है x equal to four sine theta, दिख नहीं रहा है आपको, कोई बात नहीं है, हम आपको डिस्कस करेंगे। X equal to क्या लिखा है, four sine theta sine t, y equal to four cos t, ठीक है। तो इस x को क्या करेंगे, t के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, y को t के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, ठीक है। तो साइन का डिफ्रेंशिएशन कॉस टी, कॉस का डिफ्रेंशिएशन माइनस साइन टी। फिर इन दोनों को क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे, d y by d t बटे d x by d t, ठीक। तो d y by d t की वैल्यू कितना है, माइनस फोर साइन टी, और d x by d t की वैल्यू कितनी है, four cos t, four four cancel हो जाएगा, साइन बटे कॉस क्या आ जाएगा, टेन आ जाएगा। तो इस तरीके से ये एक पार्ट कंप्लीट हुआ। अब जे वाला पार्ट देखिए, जे वाले में ये जो साइन लिखा हुआ है इसका हमें निकालना था मैक्सिमा मिनिमा। क्या निकालना था बच्चों, मैक्सिमा मिनिमा निकालना था। इसका हमें क्या निकालना है, मैक्सिमा या मिनिमा निकालना है। तो सबसे पहले मैक्सिमा मिनिमा निकालने का कॉन्सेप्ट है फंक्शन को डिफ्रेंशिएट कर दो, साइन का कॉस, कॉस का माइनस साइन। अब आपने डिफ्रेंशिएट कर दिया तो इसका मतलब आपको डिफ्रेंशिएशन आता है। फिर इसी का फिर अगेन डिफ्रेंशिएशन कर दीजिए, कॉस का माइनस साइन, साइन का कॉस, ठीक। अब मैक्सिमम मिनिमा निकालने के लिए क्या करेंगे, जो पहला डिफ्रेंशिएशन है उसको इक्वल टू क्या पुट करेंगे, जीरो पुट करेंगे। D y by d x बराबर क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक। जीरो पुट कर देंगे तो cos x minus sine x बराबर जीरो हो गया, ठीक है। जीरो पुट कर देंगे तो साइन एक्स को इधर लेकर चले जाएंगे। दोनों पक्षों में हमने क्या किया, साइन एक्स से भाग कर दिया, कॉट एक्स आया। कितने पर वैल्यू वन होता है, पैंतालीस डिग्री पे, तो जहाँ एक्स वन लिखा था वहाँ हमने पैंतालीस पुट कर दिया, तो एक्स का मान पैंतालीस आया और पैंतालीस को पाई में कन्वर्ट कर दिया, पाई बाई फोर आ गया, ठीक। तो इस तरीके से एक्स का वैल्यू आया, इसको बोलते हैं क्रिटिकल वैल्यू। तो बच्चों मैक्सिमम मिनिमम निकालने के लिए सबसे पहले हम क्रिटिकल वैल्यू की क्रिटिकल वैल्यू निकालते हैं, और क्रिटिकल वैल्यू हमारा निकल चुका है। अब इसके बाद में हम जो आपका सेकंड डेरिवेटिव है, जो आपका सेकंड डेरिवेटिव है उसमें बच्चों उठा के पुट करेंगे क्रिटिकल वैल्यू को, ये उठा के पुट करेंगे। क्रिटिकल वैल्यू पुट हो गई। अब अगर निगेटिव आता है, क्या आता है बच्चों, निगेटिव आता है, तो क्या होगा, मैक्सिमा होगा। क्या होगा, मैक्सिमा होगा। और अगर पॉजिटिव आता है तो क्या होगा, मिनिमा होगा, ठीक। तो यक्स का मान हमने पुट किया पाई बाई फोर, तो ये क्या निकल कर आया, निगेटिव निकल कर आया, तो इसका मतलब मैक्सिमा है। अब मैक्सिमम वैल्यू कैसे निकालेंगे, इक्वेशन जो फर्स्ट पहली इक्वेशन दिया गया है, इक्वेशन फर्स्ट दिया गया है sine x plus cos x, ये पाई बाई फोर उठा के वहाँ हम क्या करेंगे, पुट कर देंगे, पाई बाई फोर पुट कर देंगे, ठीक, तो पाई बाई फोर पुट करेंगे इसको, from maximum value from first, ये चीज़ छूट गया है, स्कैन नहीं हो पाया है, कोई बात नहीं। हम पाई बाई फोर पुट करेंगे तो कितना आ जाएगा, sine pi by four plus cos pi by four. Okay, तो साइन पाई बाई फोर की वैल्यू क्या होता है, वन बाई रूट टू, और इसकी वैल्यू भी वन बाई रूट टू होता है, दोनों को जोड़ देंगे तो टू बाई कितना आ जाएगा, रूट टू, ये आपकी मैक्सिमम वैल्यू आ जाएगी। रेशनलाइजेशन कर देंगे root two by root two, ठीक है, तो कितना आ जाएगा, two root two by two, two two cancel, तो मैक्सिमम वैल्यू बच्चों कितना आ जाएगा, रूट टू। इसका आंसर कितना आया, मैक्सिमम वैल्यू रूट टू आया, मैक्सिमम वैल्यू कितना आया, रूट टू। ओके, इसको आप करके देख लीजिएगा। तो बच्चों इस तरीके से मैंने आपके सामने सेक्शन ए का डिस्कशन किया। सेक्शन ए को कैसे लगाना है, दो दो नंबर के क्वेश्चन होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप देखिएगा और अच्छे से लगाइए। कमेंट बॉक्स में हमें बताइए कि कैसा लगा सेक्शन ए। नेक्स्ट टर्न पे हम आपसे सेक्शन बी का डिस्कशन करेंगे और सेक्शन सी का डिस्कशन करेंगे। ये सोल्यूशन आप देख लीजिए बच्चों, सॉल्व लगा लीजिए। आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा सेक्शन बी, तो बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ में। आपको पूरा प्रेजेंटेशन बताया जाएगा कैसे आपको लगाना है, कैसा लगा वीडियो आपको मेरा, हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Thank you very much. Share करिएगा, लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। Thank you very much.